हेलो स्टुडेंट आज हम नागर साइली या नागरा स्टाइल स्टेंपल के बारे में हम दिस्कॉस करेंगे बसिकली नागर साइली नागर छो है वो नोर्ड impact बारे में डलॉप हुआ जैसा की मत्र प्रदीश, चतिज्गर, U.P, Delh tutti, एंग्षान और अधफ इन- अर्ड जार्दी सिविनल्ची। 밀ेकलीन, Northern Nagara style architecture is the style of temple architecture that becomes popular in Northern India में जो popular हुआ इसको नागा शाली बोला रहा है। ये हमेशा से एक common रहा है कि ये एक stone's platform में है और इसको शिदी से चड़ा जाता है। हना, it is common in this style to build an entire temple on a stone platform with steps leading up to each. नागर स्टाइल जो है बेसिकली, structural जो पार्ट हुआ, वो गुपता स्पिरियत के आसपास में डिवलाप्ट हुआ. इसे नागर से लिए में, stone जो यूस होता था, वो को राइट है, sandstone है और वाइट मर्बल यूस हो. उसको एक हाई प्लेट फॉर्म में बनाया जाता है, यह जैसे देख सकते हैं, नागर स्टाइल डिस्क्रिप्शन है, और यह एक हाई प्लेट फॉर्म में बना हुआ है, अलग-अलग पार्ट को, अलग-अलग नॉमेंक्लिचर से इसको डिस्क्राइब किया जाता है, जैसे गर्व ग्रिया, एक अंदर इंसाइड होता है, यह वराल जो बाड़ी होता है, इसको सिखार गुलते हैं, और यह वाला जो पार्ट है, अमाल का। और टाप में जो होता है, कलसा, उपस दिंहा, जैसे यह वाला पार्ट है, इसको सबसेडारी सिख़दा, आना, और ये सारे चीज़ महा मंदपा, ग्रेट हाल, हाल जो रहता है, मंदपा, हाल, हैना, अर्ध मंदपा, इस आर दा वेरियस पार्ट आप टेम्पल, हैना, और जो प्लेटफरम होता था उसको क्या बुकते हैं, जागरिती, हैना, या अधार, सीला, बेस प्लेटफरम्स, ये सार चीज़ें, टेम्पल आर्खिटेक्चर के डिफ्रेंट नॉमेंट प्लेचर है, इसको हम, ये जो है, ये एक व्यू में है, इसको हम जब एलिवेशन में देखेंगे, और इसको नॉमेंट प्लेचर करेंगे, तो ये इस पार्ट है, जैसे बेसिकली द्रविडिनी स्टाइल में क्या होता है, कि इसमें हमेशा ये जो टेम्पल होता है, वो बांडरी वाल से घिरा होता है, और ग्रेट गोपूरम बना रहाता है, है ना, और ये जो गोपूरम है, ये एक पैगोड़ा आर्खिटेक्चर, पैगोड़ा होता है, उसकी तरह से और नंबर स्टोरे में बन रहाता है, this is Mandapa, Sri Mana, Sekharad, this is basically Derminian-Styles Architectures, है न, न, तो let's come to the various Nagala styles, architectures, features, है न, तो first of all what is Garabhagriha, Garabhagriha जो होता है, वो एक जो अंदर में जो statue को रखते हैं, वो Garabhagriha होता है, इसका जो literature meaning है, warm house and it's a cave like sector, यह basically एक गर्व कीतरा रहता है, एक केव है, गूफा-like सेक्टम से है, गर्भग्रिहा is made a house, the main coin, main deity, जहां पास जो मूख्य, जो मूर्ती है, उसको वहां पास रखा जाता है, और उसको focus किया जाता है, focus to the main ritual attention, और उस देवता को वहां पास main ritual attention दिया जाता है, फिर उसमें एक part होता है, mandapa, mandapa क्या होता है temple में, it is the entrance to the temple, जैसे हम series से चड़ता है, तो उपर में एक hall की तरह होता है, वो एक mandapa, इट में भी पोटी को, मतलब एक खुले अरिया भी हो सकता है, column भी हो सकता है, series of columns and intervals and halls that incorporated spaces for a large number of worshipers, फिर overall जैसे हम देखें कि यह जो part है, यह सिखर है, तो सिखर क्या होता है, सिखर या इसको हम बोलता है विमाना, they are mountain-like spires of freestanding temple, सिखरा, सिखरा is found northern Indian temples and विमाना is found in south Indian temples, so सिखर, इंडियन temple में क्या होता है, this is सिखरा, सिखर, सिखर, बेसिकर इस टाइप से जो structure होता था, यह सिखर होता है, और यह जो steps डिड़ होता है, इसको व विमाना बोला जाता है, तो विमाना जो होता है, वो south Indian architecture है, और सिखर जो है वो north Indian architecture, सिखर has curving shapes, while विमाना has pyramidal-like structure, so यहाँ पस ध्यान देने वाली बात है कि सिखर और विमाना में क्या अंतर है, क्या अंतर है, ठीक है, तो what is the differences between सिखरा and विमाना, so I am going to repeat it and read it, they are the mountain-like spire of a freestanding temple, सिखरा is found in northern Indian temple and विमाना is found in south Indian temple, सिखरा has the curving shapes, whilst विमाना has pyramidal-like structures, later we will see all this part in detail through images, so let's come to the Amalakha, it is the stone or a horizontal fluid, disc-like structure at the top of the temple, usually seen in northern Indian temple, so this part is Amalakha, okay, Amalakha, and what is Kalasa, Kalasa on the top of Amalakha, spherical shape was placed, usually seen in north Indian temple, this is Kalasa, okay, Kalasa, then Antarala, Antarala is translation area between the Garbhagriha and the temple main hall, तो जो गर्भ लिहा होता है और जो हाल होता है, उसके बीच का जो इस्पेस होता है, उसको अंतराला बोला जाता है, then Jagati, it is the raised platform for sitting and praying and it is common in north Indian temple, basically, जो थोड़े से उंचे में जो हम temple को बनाते हैं, या height platform प्रवाइट करते हैं, उसको हम Jagati बोलेते हैं, न, north Indian temple में, वहना, it is the mount or vehicles of the temple mandated along with the standard pillar और ध्वज, which is placed axially before the sectum, यह जो इमाना होता है, यह वहिकल का एक जो मंदीर है, उसका वहिकल के रूप में काम करता है, इसको हम वहना बोलते हैं, यह जैसा कि सूरिया टेम्पल में आप देख सकते हैं, कि यह सूरिया टेम्पल कुनाणक में जो है, उसमें seven horses, chariot जो लगा हुए है, उसको हम वहना बोलते हैं इसमें, चीक है, तो, तो लेट डिसकूस, all these parts in a more detail, there are three types of shikharah, रेखा प्रसाद and लेटिका, it's the simple and most, so, the next feature of Nagra style is shikhar, this is shikhar is, shikhar is called a dual, is almost vertical till the top, when it suddenly curves sharply inward, ननस, dual, जग्गमुहन, and नत्वन्दिर, the Lingaraja temple, एडभुनेस्वर, which has built in 11th century, the Jagannath Puri, the great sun temples of Purnak, is example of Nagra style's temple, the next examples of Nagra style's temple architecture, is khajuraho temples are known for their, their base design, draw inspiration, and sculpture, patronized by Chandela kings of Gundelkhand, clear, these are the two examples of Nagra style's architectures, for today, so, this is, this is all about Nagra style architectures, okay, thank you, and have a happy learning to you,